दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। newsclick के कार्यक्रम AajKiBaat के साथ मैं Urmilesh. तो देश के एक प्रमुख प्रदेश maharashtra में हाहाकार मचा हुआ है, राजनीतिक हाहाकार। अब तो Shiv Sena जो सरकार का नेतृत्व कर रही है उसके प्रवक्ता भी मान रहे हैं कि सरकार चली जाएगी तो चली जाए, और क्या होगा, अधिक से अधिक सरकार चली जाएगी। ये बात संजय राउत ने आज सुबह कही। इसका मतलब कि सरकार तो वाकई बचने नहीं जा रही है। क्यों नहीं बचने जा रही है? क्योंकि Shiv Sena जिसके पास 2019 के चुनाव में कुल 55 सीटें जिसको मिली थी, 288 सीटों वाली विधानसभा में 144 सीट सरकार बनाने के लिए जरूरी थी, लेकिन भारतीय जनता पार्टी 105 सीटें जीतने के बाद भी सरकार नहीं बना सकी थी, क्योंकि 144 कहां से वो लाती, कोई उसको साथ देने को तैयार नहीं था। Shiv Sena का कहना था कि चीफ मिनिस्टर आप उसके नेता uddhav Thackrey को बनाइए, सिर्फ तभी एक गठबंधन कायम रहेगा। Shiv Sena चीफ का कहना था कि चुनाव के दौरान वायदा किया गया था कि इस बार देवेंद्र फडणवीस नहीं, Uddhav Thackrey चीफ मिनिस्टर बनेंगे। बहरहाल इन कारणों से दोनों पार्टियों का गठबंधन खत्म हो गया। इसके बाद एक नए गठबंधन का की आधारशिला रखी गई, जिसमें शरद पवार ने महत्वपूर्ण भूमिका अदा की और Shiv Sena, कांग्रेस, एनसीपी तीनों ने मिलकर सरकार बना ली। 55 सीटें Shiv Sena की, तिरपन सीटें एनसीपी की, कांग्रेस की 44 सीटें, टोटल एक सौ बावन सीटें होती हैं, यानी जो बहुमत है उससे ज्यादा। लेकिन 2019 में बनी यह सरकार 2022 में अब बिल्कुल कोलैप्स यानी खत्म होने के कगार पर है। किसी वक्त, अभी जब मैं आपसे बात कर रहा हूं तो कुछ देर में कैबिनेट का बैठक का फैसला होगा। कैबिनेट में Uddhav Thackrey हो सकता है कि आज ही इस्तीफा दे दें, हो सकता है कि इंतजार करें अपने विधायकों का। इस बारे में मैं कोई भविष्यवाणी नहीं करूंगा, लेकिन विकल्प दोनों हैं, या तो आज इस्तीफा या इंतजार। क्योंकि संजय राउत जो Shiv Sena के प्रवक्ता हैं वो कह रहे हैं कि एकनाथ शिन्दे जो बगावत का झंडा जिन्होंने बुलंद किया है, वो 30 साल पुराने उनके मित्र हैं, पुराना रिश्ता है, Shiv Sena उनके रग रग में है, वो कहीं नहीं जाएंगे। लेकिन एकनाथ शिन्दे कह रहे हैं कि Uddhav Thackrey जी को समझाइए कि वो bjp के साथ आए तभी हम सर, सरकार बनाएंगे या तभी हम सरकार को रहने देंगे। Uddhav Thackrey किसी कीमत पर भारतीय जनता पार्टी के साथ जाने को तैयार नहीं है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी उनको चीफ मिनिस्टर मानेगी नहीं।
तो ये स्थितियाँ जो maharashtra में बनी हैं, उसमें सरकार का जाना लगभग तय है। और दोस्तों, इस सरकार के जाने की जो प्रक्रिया चल रही है, इसमें शरद पवार जिनको इस गठबंधन का सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट आदमी समझा जाता था, माना जाता था कि वो एक ऐसे सूत्र हैं जिसके इर्द गिर्द पूरा गठबंधन खड़ा हुआ है, इस बार उनकी बड़ी रहस्यमय भूमिका दिखाई दे रही है। उनके दो उनके दो वरिष्ठ नेता जो कैबिनेट मंत्री रहे हैं और अभी भी जो आ, जो जो उनके जो गिरफ्तार नेता हैं, वो पार्टी के बहुत ही प्रतिष्ठित और बड़े ही दिग्गज माने जाते हैं एनसीपी के। ये दोनों लोग एक गृह मंत्री रहे हैं और गृह मंत्री साहब जेल में हैं, दूसरे सज्जन भी जेल में हैं। तो ये जो पहलू है वो शरद पवार के लिए बहुत दबाव का है। अजित पवार पर जो लंबित मुकदमे हैं वो भले ही वापस हो गए, फाइलें उनकी ठंडे बस्ते में डाल दी गई, क्योंकि आपको याद होगा दोस्तों कि चुनाव के कुछ ही समय बाद एक सरकार बनी थी जिसमें देवेंद्र फडणवीस को रातों रात नहीं, सुबह सुबह मुख्यमंत्री बना दिया गया था। राजभवन में रहस्यमय ढंग का एक समारोह हुआ, किसी को बुलावा नहीं, कुछ नहीं, और अचानक राज्यपाल महोदय ने देवेंद्र फडणवीस को चीफ मिनिस्टर, सुबह के आठ बज रहे थे संभवतः, और अजित पवार को डिप्टी चीफ मिनिस्टर बना दिया। कुछ ही समय के बाद डिप्टी चीफ मिनिस्टर ने इस्तीफा दे दिया और कहा कि एनसीपी bjp के साथ जाने को तैयार नहीं है। तो कुछ ही घंटे के बाद देवेंद्र फडणवीस ने इस्तीफा देकर के सरकार से अपने को अलग कर लिया या सरकार गिर गई। अब वही अजित पवार एक बार फिर संकट में है, क्योंकि कहा यह जाता है कि भारतीय जनता पार्टी लगी हुई है कि अगर एनसीपी के दो दो नेता जेल में हैं भ्रष्टाचार के नाम पर, मैं भ्रष्टाचार नहीं कह रहा हूं, भ्रष्टाचार के नाम पर कभी कोई ईडी के सामने बुला लिया जाता है, कभी किसी के पीछे सीबीआई लग जाती है। अभी जैसे अनिल परब हैं, ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर हैं, Shiv Sena के खाते से हैं, जब मैं आपसे बात कर रहा हूं तब भी ईडी उनको बुलावा, उनको दिल्ली में बुला रही है, कभी मुंबई, कभी दिल्ली, कभी मुंबई, कभी दिल्ली, और इस तरह से चलता रहता है। तो दोस्तों, ये जो अजित पवार को बचाने का एक प्रयास पवार फैमिली की तरफ से है, मैं समझता हूं कि यह भी राजनीति पर दबाव डाल रहा है। यह महज संजोग नहीं है कि इस बार शरद पवार सरकार बचाने के लिए वो छटपटाहट, वो बेचैनी, वो बड़ी कवायद कोई नहीं दिखा रहे हैं जो अक्सर वो दिखाया करते थे।
सरकार बनाने के लिए भी, सरकार बचाने के लिए भी। कल जब वो दिल्ली से मुंबई गए तो uddhav Thackrey से उनकी शाम को मुलाकात नहीं हुई, जबकि कहा गया था कि वो सीधे uddhav Thackrey से मिलेंगे। आज उनकी मुलाकात है। तो वो व्यग्रता नहीं है, वो तेजी नहीं है, वो जल्दबाजी नहीं है। तो क्या यह माना जाए कि शरद पवार को मालूम है कि सरकार बचने वाली नहीं है? एक तो ये, क्योंकि एकनाथ शिंदे का जो विद्रोह है वो वाकई बहुत ताकतवर है, बहुत सबल है। और दूसरी बात ये कि क्या ये कुछ गुपचुप कुछ पका है आपस में कि हम भी ठीक रहें, तुम भी ठीक रहो, सरकार का समीकरण बदल जाए क्या फर्क पड़ता है, सरकार का चेहरा बदल जाए क्या फर्क पड़ता है। वैसे भी दोस्तों आजकल ज्यादा पॉलिटिकल पार्टीज का चेहरा बदल जाए तो भी सरकार के कंटेंट में कोई फर्क नहीं आता। सरकारें एक ही जैसे चलती हैं, उनकी पॉलिसीज भी एक ही जैसी रहती हैं, कोई ज्यादा फर्क नहीं पड़ता। तो ये एक बड़ी दिलचस्प बात है कि uddhav Thackrey चीफ मिनिस्टर, ताकतवर नेता, बाला साहब ठाकरे के पुत्र, उनके नेतृत्व के बावजूद Shiv Sena, जो उनके परिवार के इर्द गिर्द चलने वाली पार्टी, उसमें इतनी बड़ी दरार पैदा हो गई कि 40 विधायक, 40 विधायक, दावा उनका है एकनाथ शिंदे का, वो कह रहे हैं कि 35-36 तो हमारे Shiv Sena के हमारे साथ हैं, बाकी हमारे पास 5-6 विधायक निर्दलीय हैं। उनका कहना है कि ये सारे विधायक हमारे साथ हैं। और अब वो सूरत या अहमदाबाद नहीं, अब वो सीधे कूच कर गए हैं असम और गुवाहाटी में इस समय डेरा डाले हुए हैं। कहां maharashtra, कहां असम। अब आप समझ सकते हैं असम में किस किसकी सरकार है। आप ये भी समझ सकते हैं कि सूरत में किसकी सरकार है, यानी गुजरात में। तो भारतीय जनता पार्टी कितना भी दावा ये करे कि उसका इससे कोई लेना देना नहीं, Shiv Sena की अंदरूनी लड़ाई है, लेकिन ये अंदरूनी तो लड़ाई है, लेकिन लड़ाई में जो आग जल रही है उसमें घी डालने का काम कौन कर रहा है? ये सारा आयोजन कहां से हो रहा है? इस आयोजन के सूत्रधार कौन है? शंख बजाने वाले कौन है? घंटा बजाने वाले कौन है? इसमें कोई संदेह नहीं दोस्तों कि सबसे मुनाफा, सबसे बड़ा राजनीतिक फायदा इस पूरे घटनाक्रम से भारतीय जनता पार्टी को मिलना है। इसलिए भारतीय जनता पार्टी की भूमिका निस्संदेह इस पूरे प्रकरण में है, इससे कोई इनकार नहीं कर सकता। लेकिन एकनाथ शिंदे और भारतीय जनता पार्टी दोनों, भारतीय जनता पार्टी के नेता और Shiv Sena के विद्रोही नेता एकनाथ शिंदे दोनों कह रहे हैं कि नहीं, नहीं, bjp से कोई मतलब नहीं है।
सारा प्रबंध bjp करे, लेकिन कोई उससे मतलब नहीं है। दरअसल एकनाथ शिंदे की पूरी योजना यह है कि उन पर यह इल्जाम न लगे कि वो बीजेपी bjp से मिलकर बाला साहब ठाकरे के पुत्र uddhav Thackrey की सरकार गिरा रहे हैं। वो ये चाहते हैं कि लोग कहें कि Shiv Sena वाले uddhav Thackrey की सरकार गिरा रहे हैं, bjp का नाम ना आए, क्योंकि जैसे ही bjp का नाम आएगा Shiv Sena के लोग, समर्थक गली गली, सड़क सड़क पर, हर जगह, चौराहों पर, हर जगह खड़े हो जाएंगे और तब एकनाथ शिन्दे के साथ भले ही एमएलए हों, लेकिन पार्टी संगठन पर कब्जा करना उनके लिए बहुत मुश्किल हो जाएगा। एकनाथ शिंदे संगठन पर कब्जा चाहते हैं। वो चाहते हैं कि Shiv Sena भवन, Shiv Sena के अकूत फंड, सब पर संवैधानिक ढंग से उनका कब्जा हो जाए, क्योंकि अगर थ्री फोर्थ, तीन चौथाई अगर उनके पास बहुमत आ जाता है, वो अपना एक अलग गुट बनाकर उसका, उसके अध्यक्ष बन जाते हैं, तो बहुत मुश्किल होगा भारतीय जनता पार्टी की अगुवाई वाली केंद्र सरकार के इस राज में बहुत मुश्किल होगा uddhav Thackrey को अपनी पार्टी को बचा पाना और उसको अधिकृत Shiv Sena के रूप में जिंदा रखना। निश्चित रूप से एकनाथ शिंदे जो दल बदल कानून है उसके तहत टेंथ शेड्यूल, उसके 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 डिफरेंट जो एस्पेक्ट्स हैं, डिफरेंट जो उसके धाराएं हैं, उसके तहत क्लेम कर सकते हैं कि रियल Shiv Sena वो हैं और uddhav Thackrey अपनी Shiv Sena के पीछे अब एक एक पुछल्ला लगाएं, Shiv Sena uddhav या Shiv Sena मातोश्री। ये पूरी की पूरी राजनीति इस समय एकनाथ शिंदे की है। क्या वो इस राजनीति में सफल होंगे? Uddhav Thackrey इस बात को समझ गए हैं। Uddhav Thackrey इस बात को समझ गए हैं कि ये सिर्फ उनकी सरकार गिराने की परियोजना नहीं है bjp के द्वारा, ये दरअसल Shiv Sena पर पूरी तरह कब्जा करने, uddhav Thackrey की अगुवाई वाली Shiv Sena को डिसमेंटल करने, ये वो परियोजना है और इस परियोजना के पीछे bjp है। ये uddhav Thackrey के लोगों को मालूम है। संजय राउत कह भी रहे हैं, लेकिन संजय राउत कह रहे हैं कि हमें डर नहीं है, Shiv Sena का बच्चा बच्चा हमारे साथ रहेगा। तो ये कुल मिलाकर बहुत दिलचस्प लड़ाई है, लेकिन सरकार का जाना अब तक के जो डेवलपमेंट्स हैं उसमें बिल्कुल क्लियर है कि ये सरकार फिलहाल बचने वाली नहीं है। कोई संयोग, कोई आश्चर्यजनक घटनाक्रम ही सरकार को बचा सकता है, वरना Uddhav Thackrey की सरकार अब गई, इसे बचाना बिल्कुल असंभव सा लग रहा है, जब तक कि कोई मिरेकल, कोई आश्चर्यजनक, कोई कोई अद्भुत चमत्कार ना हो जाए। तो दोस्तों, ये हमारी आज की पहली कहानी रही।
और दूसरी कहानी जो मैं इस सप्ताह नहीं छोड़ना चाहता इस बुधवार को, वो है भारत के राष्ट्रपति पद के चुनाव के लिए NDA और शेष विपक्ष, यानी जो साझा विपक्ष, पूरा का पूरा इंटायर अपोजिशन जो पार्टीज हैं, कुछ एक क्षेत्रीय पार्टियों को छोड़कर, खासकर दक्षिण की, सबने डिक्लेयर कर दिए हैं अपने उम्मीदवार और दो उम्मीदवार आमने सामने हैं। इस समय जो द्रौपदी मुर्मू हैं, जो झारखंड में राज्यपाल रह चुकी हैं, उड़ीसा की रहने वाली हैं, कैबिनेट मंत्री भी वहां रही हैं, वो द्रौपदी मुर्मू इस वक्त NDA की ऑफिशियल उम्मीदवार हैं, यानी भारतीय जनता पार्टी की उम्मीदवार हैं। और दूसरी तरफ yashwant sinha, जो लंबा जिनका करियर भारतीय जनता पार्टी में रहा है, वो इस बार विपक्ष के साझा उम्मीदवार हैं, उस विपक्ष के जो अपने को सेक्युलर, डेमोक्रेटिक वगैरह वगैरह कहता है। अब ये बड़ी दिलचस्प बात है कि क्या सेक्युलर डेमोक्रेटिक अपने को मानने वाले विपक्षी दलों को कोई ऐसा उम्मीदवार नहीं मिला जो उनकी तरह सेक्युलर डेमोक्रेटिक कमिटमेंट जिसका असंदिग्ध रहा हो। आखिर भारतीय जनता पार्टी में इतने दिनों तक सरकार में रहने वाले व्यक्ति, पार्टी में रहने वाले व्यक्ति, जब गुजरात के दंगे हुए थे उसके बाद भी, हम तो कह रहे हैं कि उतनी उतनी पुरानी बात नहीं है, 2013-14 के बीच में बीच भी जब कैंपेन किया जा रहा था चुनाव का, उस वक्त भी yashwant sinha बोला करते थे कि नरेंद्र मोदी जी पर ये आरोप लगाना गुजरात दंगे का बिल्कुल अनर्गल है, ये बिल्कुल गलत है, उनको कॉर्नर करने के लिए किया जा रहा है। तो अंत तक वो डिफेंड करते रहे नरेंद्र मोदी जी को और तमाम भारतीय जनता पार्टी के अंदर की पॉलिटिकल जो इक्वेशंस हैं उसमें वो हमेशा साथ रहे। अभी भी उनके पुत्र भारतीय जनता पार्टी के हजारीबाग से सांसद हैं। और दोस्तों यही नहीं, बड़का गांव जो हजारीबाग जिले में आता है, वहां रामनवमी के जुलूसों के दौरान प्रशासन और पुलिस के बंदिशों के बावजूद सांप्रदायिक तनाव पैदा करने वाले कई ऐसे कार्यक्रमों में yashwant sinha की अहम भूमिका रही, जिसको लेकर अखबारों में और तमाम वेबसाइटों पर आप बड़ी-बड़ी खबरें देख सकते हैं अभी भी। तो कुल मिलाकर पिछले कुछ समय से वो अचानक सेकुलर डेमोक्रेटिक हो गए हैं और वो विपक्ष की पूरी लामबंदी के का उन्होंने फायदा उठाया, खासकर तृणमूल कांग्रेस का दबाव रहा होगा। और इसके पीछे एक और कहानी थी कि कोई गोपाल कृष्ण गांधी या इस तरह का कोई भी व्यक्तित्व तो तैयार नहीं हुआ चुनाव लड़ने के लिए विपक्ष की तरफ से, जो जिसकी इमेज, जिसकी छवि असंदिग्ध रूप से सेकुलर डेमोक्रेटिक रही हो। तो शायद यह भी एक कारण है कि मजबूरीवश yashwant sinha का नाम एक विपक्षी गठबंधन के या महागठबंधन के उम्मीदवार के रूप में सामने आया है। लेकिन ये बहुत चौंकाने वाली बात है कि क्या विपक्ष को एक ज़्यादा सुसंगत, ज़्यादा आ, आ, जिसमें निरंतरता रही हो, सेकुलर डेमोक्रेटिक कमिटमेंट जिसका असंदिग्ध रहा हो, क्या ऐसा कोई उम्मीदवार वह खोजने में विफल रहा? तो ये एक पहलू है। देखना है कि द्रौपदी मुर्मू जो भारतीय जनता पार्टी की प्रत्याशी हैं, जिनके बारे में कहा जा रहा है कि वो ट्राइबल हैं, वो उन्होंने बहुत अच्छे काम किए थे झारखंड के राज्यपाल के रूप में, लेकिन जो रिकॉर्ड है वो ये कि जब रघुवर दास की सरकार झारखंड में थी, जिस समय वो राज्यपाल थी, उस समय आदिवासियों पर जुल्म सितम का इंतहा टूट पड़ा था। और दोस्तों, बहुत सारे लोग पत्थरगढ़ी जो आंदोलन था उस दरमियान और उसके पहले गिरफ्तार किए गए। सैकड़ों नौजवान और किशोर उम्र के लड़कों पर भी राजद्रोह के मुकदमे गए, मुकदमे थोपे गए, और ये सभी लोग आदिवासी थे, इसमें ज़्यादातर आदिवासी थे। लेकिन मुर्मू जी राज्यपाल रहते हुए उन्होंने कोई हस्तक्षेप नहीं किया, कभी कोई हस्तक्षेप नहीं किया। तो एक तरह का टोकनिज्म है, एक तरह की का एक प्रतीकवाद है कि हम कभी दलित एक समाज से आने वाले व्यक्ति को राष्ट्रपति बना देते, हम कभी दलित आदिवासी समाज से आने वाले व्यक्ति को हम राष्ट्रपति का उम्मीदवार घोषित करते हैं, लेकिन दलितों, आदिवासियों और डाउन ट्रॉडन हाशिए के लोगों के वास्तविक जो अधिकार हैं, वास्तविक जो उनके विकास के लक्ष्य हैं, उन पर हम कभी खरे नहीं उतरते। तो ये कहानी भारतीय जनता पार्टी पर भी लागू होती है। तो देखना है इन दोनों उम्मीदवारों के बीच जीत किसकी होती है, हार किसकी होती है, वो अलग कहानी है, लेकिन ये उम्मीदवार बहुत दिलचस्प हैं। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।